हेलो दोस्तों, आज है 15 मई 2021 और 15 मई 2021 से जितने भी हरियाणा के current affair क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट भी पढ़ेंगे। लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन है, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है और आप इस current affair की PDF फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपके लिए, हरियाणा की कौन सी महिला खिलाड़ी पहली बार महिला बिग बैश लीग में भाग लेगी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो शेफाली वर्मा हरियाणा की ऐसी पहली महिला खिलाड़ी होगी जो पहली बार महिला बिग बैश लीग में भाग लेगी। अब जान लेते हैं ये है क्या। दोस्तों ये है शेफाली वर्मा। अब पढ़ लेते हैं इसके बारे में। भारत की युवा महिला बल्लेबाज शेफाली वर्मा ऑस्ट्रेलिया की महिला बिग बैश लीग में डेब्यू करेगी या पहली बार भाग लेगी। वह दो बार चैंपियन रह चुकी सिडनी सिडनी सिक्सर्स की ओर से इस टीम में उतरेगी, इनकी इस टीम की तरफ से खेलेगी। दोस्तों जिक्र अब शेफाली वर्मा का हुआ तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। शेफाली वर्मा का जन्म हुआ था अट्ठाईस जनवरी 2004 को रोहतक जिले में और वर्ष 2019 में 15 साल की उम्र में वह भारत के लिए महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली सबसे कम उम्र की क्रिकेटर बन गई थी। ये भी आपको याद रखना है। और वर्ष 2019 में 15 साल की उम्र में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय अर्धशतक बनाने वाली शेफाली वर्मा सबसे कम उम्र में अंतर्राष्ट्रीय अर्धशतक लगाने वाली क्रिकेटर भी बन गई है। और लेडी सहवाग के नाम से परिचित हरियाणा के रोहतक जिले की शेफाली वर्मा मार्च 2021 में दुनिया की नंबर वन टी ट्वेंटी बल्लेबाज भी बन गई है। ये भी आपको याद रखने योग्य पॉइंट है। चलते हैं नेक्स्ट दोस्तों, अदर ऑप्शन के बारे में जिक्र कर लेते हैं। दोस्तों ये है विनेश फोगाट, इनके बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। विनेश फोगाट का जन्म हुआ था 25 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को बलाली चरखी दादरी में। कुश्ती में 2014 में राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक जीत चुकी है और 2014 एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीत चुकी कुश्ती में और 2016 में अर्जुन अवार्ड मिल चुका है और जकार्ता पालमबैग में मुकाबले में स्वर्ण पदक जीत चुकी है 2018 में। और इम्पोर्टेंट पॉइंट है 2020 में विनेश फोगाट को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। और जान लेते हैं ये दोस्तों ये है मनु भाकर। मनु भाकर के बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों दो जो भी अन्य ऑप्शन दिए उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है और आपकी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तैयारी हो जाएगी। दोस्तों मनु भाकर बिलोंग करती है गोरिया झज्जर से। जन्म हुआ था अठारह फरवरी 2002 को और ये शूटिंग खेल से संबंधित है। राष्ट्रीय मंडल खेल यानी कि 2018 के राष्ट्रीय मंडल खेल में 10 मीटर रैपिड पिस्टल फायर में गोल्ड मेडल भी जीत चुकी है और 2020 में अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है मनु भाकर को। अब श्वेता हुड्डा विश्व घुड़सवारी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली श्वेता हुड्डा प्रथम हरियाणवी महिला बनी थी। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा सरकार हर जिले में कितने ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बैंक स्थापित करेगी?
तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो 15 से 20 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बैंक हर जिले में स्थापित किए जाएंगे। अब पढ़ लेते इसके बारे में है क्या ये। हरियाणा राज्य में ऑक्सीजन की समस्या को दूर करने के लिए हरियाणा सरकार ऑक्सीजन बैंक बनाने का निर्णय लिया है। शुरुआत में हर जिले में 15 से 20 कंसंट्रेटर बैंक बनाए जाएंगे। और दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं साथ ही साथ। हरियाणा सरकार ने ऑक्सीजन नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया चंडीगढ़ में, जिसका नोडल अधिकारी बनाया गया विजेंद्र कुमार को। और हरियाणा के नारनौल में एक वीर्य बैंक स्थापित है, जहां पर तरल नाइट्रोजन प्लांट लगा हुआ है। और हरियाणा के और बैंक के बारे में पढ़ लेते हैं। हरियाणा के गुरुग्राम में नगर निगम में हरियाणा गुरुग्राम नगर निगम ने स्टील बर्तन बैंक भी स्थापित कर चुकी है। हरियाणा का पहला ग्रामीण बैंक भिवानी में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को खोला गया था। और गेहूं जीन बैंक करनाल जिले में स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, हरियाणा सरकार किस जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित करेगी? इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो करनाल जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित किया जाएगा। दोस्तों ये है क्या, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। करनाल जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित किया जाएगा। यह पार्क 225 एकड़ भूमि में बनाया जाएगा। दोस्तों हरियाणा सरकार हरियाणा में ज़्यादा से ज़्यादा मेडिकल सुविधा को उपलब्ध करवाने के लिए करनाल में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित करेगी। इस डिवाइस पार्क की सहायता से जो भी मेडिकल में उपकरण चाहिए है उनको उपकरण को बनाने के लिए यह डिवाइस पार्क बनाया जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ अन्य ऑप्शन के बारे में पढ़ लेते हैं। पानीपत में एक ड्रग्स पार्क बनाया जाएगा। यह पार्क 1000 एकड़ में बनाया जाएगा। यहाँ से दवाइयों के लिए कच्ची सामग्री उपलब्ध करवाई जाएगी। इनकी जो भी दवाइयाँ बनाई जाती है उनके लिए इस ड्रग्स पार्क से कच्ची दवाइयों को उपलब्ध करवाया जाएगा। और इन दोनों पार्कों को H S I I D C दोनों पार्कों को विकास करेगी, इनकी स्थापना इसके द्वारा की जाएगी। और दोस्तों इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हरियाणा राज्य औद्योगिक एवं अवसंरचना विकास निगम इसकी फुल फॉर्म है। स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ में, मुख्यालय इसका पंचकुला में है। और जान लेते हैं यमुनानगर जिले के चूहड़पुर कला गांव में हरियाणा का सबसे बड़ा हर्बल पार्क बनाया गया है और इस पार्क का नाम ताऊ देवीलाल हर्बल पार्क रखा गया है। और पंचकुला जिले के पिंजौर को फिल्म सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, हरियाणा सरकार कोरोना वैक्सीनेशन पर लगभग कितने करोड़ रुपए खर्च करेगी? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो 880 करोड़ रुपए का बजट खर्च किया जाएगा हरियाणा सरकार द्वारा कोरोना वैक्सीनेशन पर। अब पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा सरकार वैक्सीनेशन पर 880 करोड़ रुपए का बजट खर्च करेगी, पर यह प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग के कुल बजट का यानी कि तिरतालीस सौ पॉइंट तिरतालीस तेरह पॉइंट आठ आठ करोड़ रुपए का पांचवा हिस्सा यानी कि बीस पॉइंट चार प्रतिशत होगा जो हरियाणा सरकार ने बजट पेश किया था स्वास्थ्य विभाग का। दोस्तों जिक्र बजट के बारे में हुआ तो हरियाणा के बजट के बारे में पढ़ लेते क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। हरियाणा के बजट 2021-22 पेश करता है वित्त मंत्री कौन है? तो मनोहर लाल। और मनोहर लाल एक ऐसे मुख्यमंत्री है जो एक वित्त मंत्री भी बने हैं। और हरियाणा का बजट पेश किया गया था 12 मार्च 2021 को। कुल बजट पेश किया था 1.5 लाख करोड़, यानी कि एक लाख पिचपन हज़ार छः सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का बजट पेश किया है, जो पिछले वर्ष 2020-21 के बजट से तेरह प्रतिशत अधिक है। ये पॉइंट भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में विष्णु भगवान का निधन हो गया, वो पहले हरियाणा के किस पद पर कार्यरत थे, इनके किस पद पर रह चुके हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो वे मुख्य सचिव रह चुके हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों ये है विष्णु भगवान जो हरियाणा के मुख्य सचिव रह चुके हैं। पढ़ लेते हैं इनके बारे में। हरियाणा के पूर्व मुख्य सचिव विष्णु भगवान का निधन हो गया है। वो कुछ पिछले दिनों से कोरोना से पीड़ित थे। विष्णु भगवान ने सरकार के मुख्य सचिव पद के अलावा आबकारी एवं कराधान, सिंचाई, मानव संसाधन विकास, जनसंपर्क, सामाजिक न्याय अधिकारिता, बिजली व अन्य पदों पर भी ये रह चुके हैं। और ये गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय इनकी हिसार में उपकुलपति भी रह चुके हैं। और ये उन्नीस सौ पैंसठ बैच के आईएएस अधिकारी भी थे। और ये हरियाणा सरकार के मुख्य सचिव के पद पर इकतीस दिसंबर दो हज़ार एक को सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर हुए थे। दोस्तों हरियाणा के मुख्य सचिव का जिक्र हुआ तो हरियाणा के अन्य मुख्य सचिव पढ़ लेते हैं। हरियाणा का प्रथम मुख्य सचिव बना था श्री स्वरूप कृष्ण, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को बना था और 28 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर को रिटायर्ड हुआ था। प्रथम हरियाणा महिला मुख्य सचिव कौन बनी थी? तो मीनाक्षी आनंद चौधरी 8 नवंबर 2005 को बनी थी और 30 अप्रैल 2006 को रिटायर हुई थी। और वर्तमान में हरियाणा का चौंतीसवां मुख्य सचिव कौन है? तो श्री विजय वर्धन है। और एक इनकी एक दस दो हज़ार बीस को ये हरियाणा के मुख्य सचिव बने थे, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार ने गांव में फैल रहे कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए किस समिति का गठन किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो ग्राम निगरानी समिति का गठन किया है हरियाणा सरकार ने, ताकि गांव में कोरोना के संक्रमण को रोका जा सके और ये समिति इस पर निगरानी रखेगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार किस योजना के तहत कोरोना संक्रमण से मरने वाले बीपीएल परिवारों को दो लाख रुपए देगी? तो किस योजना के तहत दिए जाएंगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के तहत बीपीएल परिवार के जो भी व्यक्ति कोरोना से मरते हैं उन्हें दो लाख रुपए दिए जाएंगे। अब इनके बारे में डिटेल के साथ पढ़ लेते हैं क्या ये। कोरोना महामारी में प्रदेश सरकार ने बीपीएल व गरीब परिवारों को बीमा सुरक्षा कवर देने का निर्णय लिया है। पचास लाख से अधिक लोगों को दो दो लाख रुपए का बीमा दिया जाएगा। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के तहत यह सुविधा राज्य में लागू होगी। इस योजना का तीन सौ तीस रुपये का सालाना प्रीमियम राज्य सरकार वहन करेगी। इनकी इस योजना का जो भी प्रीमियम है वो हरियाणा सरकार ही देगी। और पढ़ लेते इसके बारे में। योजना का लाभ 18 से 50 वर्ष की आयु के नागरिकों को मिलेगा और बीपीएल के अलावा जिनकी आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है और पंद्रह हज़ार रुपये मासिक महीने से आय कम वाले परिवार को भी इसमें कवर किया जाएगा। पीएम जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत कोरोना संक्रमण व हादसे में जान जाने वाले मृतक परिजनों को भरने वाले परिजनों को दो लाख रुपए देगी। आपको नोट करने योग्य पॉइंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला टेट्रा पैक प्लांट स्थापित किया जाएगा? ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो रोहतक जिले में राज्य का पहला टेट्रा पैक प्लांट स्थापित किया जाएगा। और दोस्तों ये टेट्रा पैक प्लांट है क्या? दोस्तों ये पैक है इनकी दूध से संबंधित है। इनकी दूध को 145 डिग्री से अधिक तापमान पर गर्म करके उसे एक ऐसे पॉलीथीन या एक ऐसे पैकेज में रखा जाएगा जो लगभग तीन महीने तक खराब नहीं हो सकता और तीन महीने तक खराब नहीं होगा, उसे कहते हैं टेट्रा पैक। और ये जो भी दूध है ये भारतीय सेना के जवानों को भेजा जाएगा, क्योंकि वहाँ पर लगातार हर रोज़ तो दूध भेजा नहीं जा सकता, लेकिन ये दूध भेजा जाएगा जो तीन महीने तक काम कर सकता है। ये स्पेशल भारतीय सेना के जवानों के लिए टेट्रा पैक स्थापित किया गया है। दोस्तों जिक्र रोहतक का हुआ तो रोहतक के बारे में पढ़ लेते हैं ताकि आपका haryana current affair के साथ हरियाणा जीके का भी रिवीजन होता रहे। दोस्तों ये रहा यहाँ पर रोहतक, इसकी सीमा लगती है झज्जर के साथ में, सोनीपत के साथ में, जींद के साथ में, हिसार के साथ में, भिवानी के साथ में और चरखी दादरी के साथ में। और जान लेते हैं रोहतक के बारे में। रोहतक की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। विधानसभा क्षेत्र है गढ़ी सांपला, कलानौर, महम और रोहतक। एकल खिड़की योजना की शुरुआत तो रोहतक से हुई थी। इंडो ग्रीक शासकों के सिक्के रोहतक के खोखरा कोट से मिले थे और गुप्त काल की कुछ मुद्राएं भी प्राप्त हुई थी यहीं से। और पढ़ लेते हैं, महाभारत के नकुल दिग्विजय में रोहतक का वर्णन मिलता है। महात्मा गांधी, मोहम्मद अली, शौकत अली ये तीनों मिलकर 8 अक्टूबर 1920 को रोहतक आए थे। हरियाणा में सर्वप्रथम 1926 में इंटरमीडिएट स्तर का कॉलेज रोहतक में खोला गया था। और हरियाणा का पहला समाचार पत्र हरिभूमि उन्नीस सौ छियानवे में रोहतक में प्रकाशित हुआ था। यहाँ पर राजीव गांधी खेल स्टेडियम भी है। रोहतक को हरियाणा की राजनीतिक राजधानी भी कहा जाता है। 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को हरियाणा राज्य का पहला आकाशवाणी केंद्र रोहतक में स्थापित किया गया था। और रोहतक में बंगला साहिब गुरुद्वारा भी है, गुरुद्वारा मंजी साहिब है रोहतक के लाखन माजरा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9 है, हरियाणा के किस जिले का एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत साइट्रस के लिए चयन हुआ है? तो किसका हुआ है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो महेंद्रगढ़ व नारनौल का साइट्रस के लिए चयन हुआ है। और दोस्तों इस योजना के तहत हरियाणा को एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए मिले हैं, ये भी आपको याद रखना है। और अंबाला का हुआ प्याज के लिए, कुरुक्षेत्र का आलू के लिए और सिरसा का हुआ किन्नू के लिए भी आपको याद रखने योग्य पॉइंट है। नेक्स्ट है दोस्तों रिवीजन टाइप शुरू हो गए, हमने जो क्वेश्चन पढ़े उनका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चन अच्छी तरह और लंबे समय तक याद रह सके। तो नंबर वन पर है, हरियाणा की कौन सी महिला खिलाड़ी पहली बार महिला बिग बैश में लीग में मुकाबला में भाग लेगी? तो लेगी शेफाली वर्मा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा सरकार हर जिले में कितने ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बैंक स्थापित करेगी? तो पंद्रह से लेकर बीस बैंक स्थापित किए जाएंगे। हरियाणा सरकार किस जिले में मेडिकल डिवाइस पार्क स्थापित करेगी? तो करनाल जिले में। पानीपत में ड्रग्स पार्क स्थापित किया जाएगा। और यमुनानगर में एक चूहड़ कला गांव में एक हर्बल पार्क है जो हरियाणा का सबसे बड़ा हर्बल पार्क है, जिसे ताऊ देवीलाल हर्बल पार्क कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा सरकार कोरोना वैक्सीनेशन पर कितने करोड़ रुपए का बजट खर्च करेगी? तो 880 करोड़ रुपए का। और हरियाणा का बजट था एक पॉइंट पाँच पाँच लाख करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में विष्णु भगवान का निधन हो गया, वह पहले हरियाणा के किस पद पर काम कर चुके हैं? तो हरियाणा के मुख्य सचिव रह चुके हैं। हरियाणा के पहले मुख्य सचिव कौन थे? तो स्वरूप कृष्ण थे। और पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो मीनाक्षी चौधरी थी। और वर्तमान में हरियाणा के मुख्य सचिव है विजय वर्धन और वे चौंतीसवें मुख्य सचिव हरियाणा के। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार ने गांव में फैल रहे कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए किस समिति का गठन किया है? तो हरियाणा निगरानी समिति का। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा सरकार किस योजना के तहत कोरोना संक्रमण से मरने वाले बीपीएल परिवार को दो लाख रुपए देगी? तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के तहत। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला टेट्रा पैक प्लांट स्थापित किया जाएगा? तो रोहतक जिले में। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के किस जिले का एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत साइट्रस के लिए चयन हुआ? तो महेंद्रगढ़ व नारनौल का। दोस्तों लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा राज्य की पहली सरकारी जैविक प्रमाणीकरण एजेंसी कहाँ पर स्थापित की जा रही है? तो बहुत से बच्चे ने राइट आंसर दिया, थैंक यू सो मच उनका आंसर देने के लिए। दोस्तों ये स्थापित की जा रही है हिसार जिले के चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में हरियाणा राज्य की पहली सरकारी जैविक प्रमाणीकरण एजेंसी स्थापित की जा रही है। आपको याद रखने पॉइंट है। और चलते हैं नेक्स्ट आज का क्वेश्चन आपकी देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला जैविक सब्जी उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? आपको कमेंट करके बताना है किस जिले में स्थापित किया जाएगा और जिले में कहां पर स्थापित किया जाएगा। हम भी देखना चाहते हैं आपकी तैयारी कैसी है, प्लीज़ कमेंट जरूर करना, क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ को लिख कर देखते हैं तो हमें लंबे समय तक याद रहती है, उसका फायदा आने वाले एग्जाम में हमें ही मिलता है। प्लीज़ कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।